नमस्कार, S M news में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ बहुजन समाज की वो शेरनी है जिनको देख के मनुवादी भाग जाते हैं या फिर अपना रास्ता बदल लेते हैं, Rakhi Ravan जी। Rakhi Ravan जी, आपका पहले हमारे चैनल में स्वागत है।
धन्यवाद। सबसे पहले सभी को नमो बुद्धाय, jai bhim.
जी Rakhi Ravan जी, आप अधिकतर बाबा साहब की बात करते हैं, मान्यवर काशीराम साहब की बात करते हैं, गौतम बुद्ध की बात करते हैं। यूँ तो बाबा साहब का इतिहास और बाबा साहब की चीज़ें ही हैं जो बहुजन समाज को जीवित रखे हुए हैं, लेकिन मैं फिर भी चाहूँगा आप कोई ऐसी घटना बाबा साहब की हमारे टीवी दर्शकों को बताएं जो आपको हमेशा विचलित कर देती है, वो एक्सपीरियंस शेयर करें।
बाबा साहेब की बहुत सारी घटनाएं ऐसी हैं कि जो मुझे विचलित कर देती हैं और आज इस समाज के अंदर बहुजन समाज के बीच जो मेरी पहचान बनी वो उन्हीं घटनाओं को लेकर बनी। आज लोग मुझे बहुजन शेरनी के नाम से जानते हैं, लेकिन एक घटना मैं यहाँ ऐसी बाबा साहेब की शेयर करना चाहूँगी कि जिसे देखकर आज हमारी जो ये बहुजन महिलाएं हैं उनके मन में भी ये बात आए कि जो घटना जो Rakhi Ravan बोल रही है वो दर्द माता रमाबाई ने सहा है, वो दर्द बाबा साहेब ने सहा है। वो घटना मैं शेयर कर रही हूँ इस बहुजन समाज के बीच। वो घटना है कि एक बार जब बाबा साहेब का सम्मान होना था, बाबा साहेब का भारत में सम्मान जगह जगह होने लगा था, जब बाबा साहेब अछूतों के नेता के रूप में उभरे और बाबा साहेब लंदन से हमारे अधिकार लेकर लौटे थे, तो जगह जगह बाबा साहेब का सम्मान चल रहा था और उससे पहले भी बहुत सारे लोग बाबा साहेब का सम्मान किया करते थे। लेकिन माता रमाबाई के मन में बड़ी उमंग होती थी कि मैं भी अपने साहब का सम्मान देखने के लिए जाऊं, मैं भी आज समारोह में जाकर देखूं कि मेरे साहब का सम्मान लोग कैसे करते हैं। बाबा साहेब की पत्नी यानी कि हमारी पूज्य माता रमाबाई जी ने बाबा साहेब से एक दिन कहा कि साहब मुझे भी आपके साथ इस सम्मान समारोह में चलना है। बाबा साहेब ने कहा कि नहीं रामू, तुम मेरे साथ नहीं चल सकती। ऐसी बात नहीं है कि बाबा साहेब उन्हें ले जाना नहीं चाहते थे, लेकिन परेशानी दूसरी थी, वो अभी आपके सामने आ जाएगी। बाबा साहेब ने कहा कि नहीं रामू, मैं तो, तुम मेरे साथ नहीं चल सकती। बाबा साहेब की पत्नी समझ गई कि मेरे साहब मुझे क्यों मना कर रहे हैं, लेकिन वो मानी नहीं। बाबा साहेब की पगड़ी जो सम्मान में मिली हुई थी, बाबा साहेब की पत्नी के पास साड़ी नहीं थी और उन्होंने बाबा साहेब की वो पगड़ी खोली और उसकी साड़ी बनाई और बाबा साहेब का सम्मान देखने के लिए वो उस साड़ी को पहनकर बाबा साहेब के सम्मान समारोह में गई। जब बाबा साहेब बोल रहे थे, क्योंकि पगड़ी में सलवट बहुत होती हैं और जैसे ही वो उस पगड़ी को पहनकर साड़ी बनाकर जाती हैं तो वो पगड़ी फिर से सिकुड़ने लग जाती है और वो साड़ी सिकुड़ सिकुड़ कर नीचे से घुटने तक आ जाती है और जाते जाते वो साड़ी बहुत ऊंची हो जाती है। इसलिए माता रमाबाई बहुत दूर से बाबा साहेब का वो भाषण सुन रही थी। बाबा साहेब दलितों के उत्थान की बात कर रहे थे और माता रमाबाई की आंखों में आंसू था और उनका सर गर्व से ऊंचा हो रहा था कि मेरे साहब हमेशा इस बहुजन समाज के बीच जिनमें भी बहुजन लोग जन्मे हैं, जिनको कुछ अधिकार नहीं है, उनके लिए इन्होंने अपना जीवन समर्पित कर दिया है और आज ये भारत में इनके नेता के रूप में उभर रहे हैं। तो मैं धन्य हूँ कि मैं मुझे ये पति के रूप में मिले हैं। इतनी बात सुनकर माता रमाबाई बाबा साहेब का भाषण सुनकर आ गईं और वो घर बाबा साहेब के पहुंचने से पहले ही वो साड़ी की उन्होंने ऐसे ही पगड़ी बनाई और वहीं पर रख दी जहां से वो पगड़ी उन्होंने उठाई थी। लेकिन जब बाबा साहेब बोल रहे थे तो उन्होंने दूर से माता रमाबाई को देख लिया था कि मेरी रामू मेरा भाषण सुन रही है, मुझे देखने के लिए आई हैं। जब बाबा साहेब घर जाते हैं तो रामू वही फुटे हुई पुरानी साड़ी में मिलती हैं। तो बाबा साहेब कहते हैं कि रामू मुझे माफ़ कर देना। बाबा साहेब की बात सुनकर माता रमाबाई कहती हैं कि साहब आप मुझसे क्यों माफ़ी मांग रहे हो, आप मुझसे माफ़ी मत मांगो साहब, आपने ऐसा क्या काम किया है जो मुझसे आप माफ़ी मांग रहे हो। तब माता रमाबाई कहती माता रमाबाई की बात सुनकर बाबा साहेब कहते हैं कि रामू आज मैं सात करोड़ अछूतों के मुक्तिदाता के रूप में उभर रहा हूँ। आज रामू लोग लोग भारत के अंदर जगह जगह लोग मेरा सम्मान कर रहे हैं, आज मुझे लोग बहुत सम्मान दे रहे हैं, लेकिन रामू मैं तुम्हारा गुनहगार हूँ, मैं तुम्हारा ऋणी हूँ रामू, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए एक साड़ी का प्रबंध नहीं कर सकता, मैं तुम्हारे लिए एक नई साड़ी नहीं खरीद सकता, रामू तुम मुझे माफ़ कर देना। तब माता रमाबाई से बाबा साहेब बाबा साहेब से माता रमाबाई कहती हैं कि साहब मुझे साड़ी नहीं चाहिए, साहब मुझे नई साड़ी नहीं चाहिए, मैं फटी पुरानी साड़ी पहनकर या पुरानी साड़ी पहनकर ही जिंदा रह लूँगी, आपके साथ ज़िंदगी बिता लूँगी, लेकिन साहब आपने जो इन सात करोड़ अछूतों को इस देश का शासक बनाने की सौगंध ली है, आपने ने जो ये बीड़ा उठाया है, साहब आप मुझे एक वचन दो कि आप इन सात करोड़ अछूतों को इस देश का शासक बना देना, इसके लिए मुझे साड़ी की ज़रूरत नहीं है। और तब बाबा साहेब माता रमाबाई से कहते हैं कि धन्य है रामू, धन्य है रामू कि मुझे तुम पत्नी के रूप में मिली, जो मेरा पग पग पर साथ देती है और कंधे से कंधा मिलाकर हर वक्त तुम मेरे बुरे समय में मेरा साथ देती रही। अगर रामू तुम मेरा साथ ना देती तो मैं यहाँ तक की लड़ाई नहीं जीत पाता। और वही घटना मुझे आज विचलित कर देती है जब मैं सुंदर कपड़े पहनकर अपने समाज के बाहर जाती हूँ, क्योंकि आज मेरे पास ना तो पैसे की कमी है और ना घर की कमी है। मेरे बच्चे अच्छे स्कूल में जाते हैं, मेरे पति भी अच्छी इनकम पाते हैं और मैं अच्छे मकान में रहती हूँ, अच्छा मैं खाती हूँ, अच्छा पहनती हूँ। लेकिन मुझे वो घटना विचलित कर जाती है कि माता रमाबाई ने अपना बलिदान ना दिया होता। अगर माता रमाबाई ने नई साड़ी पहन ली होती तो मेरे बदन पर ये नई साड़ी कभी ना आती। माता रमाबाई ने बाबा साहेब से राजभोज खाने के लिए मांग लिया होता तो आज इस बहुजन समाज के मुंह में ये राजभोज कभी ना जाता। माता रमाबाई ने अपने रहने के लिए मकान बनवा लिया होता तो आज जो हम ऊंचे ऊंचे मकानों में रह रहे हैं उन ऊंचे ऊंचे मकानों में नहीं रहते। आज भी हम महिलाओं की इज्जत कोई भी सरेआम लूट लेता और हमारे बच्चों की गर्दनें आज भी मंदिर में काट कर धड़ाधड़ चढ़ाई जाती रही। और एक बात मैं यहाँ पर विशेष रूप से बताना चाहूँगी, वैसे तो मैं कहीं कहीं पर इस बात को बताती हूँ कि जब पेशवाओं का शासन यहाँ पर आया, पेशवाओं ने इतने जुल्म और इतने अत्याचार हमारे साथ किए कि जब हमारे समाज की दुल्हन शादी होके आती थी तो उसे एक रात पहले उस गांव के जमींदार या ठेकेदार के वहाँ बितानी पड़ती थी या किसी ब्राह्मण के यहाँ बितानी पड़ती थी, तब वो अपनी इज्जत को लुटवाने के बाद अपने ससुराल में जाती थी। ये सब प्रथाएं बाबा साहेब ने बंद करा दी। हमारी इज्जत जो लुट रही थी वो सब बाबा साहेब ने बंद करा दी। हमें सम्मान की ज़िंदगी बाबा साहेब ने दिला दी, हमें माता रमाबाई ने सम्मान की ज़िंदगी दिला दी। अगर बाबा साहेब और माता रमाबाई ये त्याग और बलिदान न करते तो आज भी शायद हम महिलाओं की इज्जत ऐसे ही लुटती चली जाती। इसलिए मेरे मन के अंदर बहुत सारी घटनाएं ऐसी आ जाती हैं कि जो मुझे विचलित कर देती हैं कि मैं अपने इस समाज को किस तरीके से जगाऊं, किस तरीके से मैं आज इस बहुजन समाज को जगाने के लिए काम करूं, ज़्यादा से ज़्यादा काम करके आज अपने भाइयों को, बहनों को ज़्यादा से ज़्यादा बाबा साहेब के मिशन में लाने की कोशिश कर रही हूं।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।